Manisha Rani और Jiya शंकर से रोज़ डेली जो है Fukra Insaan बात करते हैं। ये बात उन्होंने खुद अपनी जुबानी स्पेस में आके बोली है। तो गाइज़ जी, Jiya शंकर का यहाँ पर वो एक बार फिर से सपोर्ट लेते हुए नज़र आए, अपने जो पीओवी है वो बताते हुए नज़र आए, क्योंकि बाहर आने के बाद जो है उन्होंने सब चीज़ें देखी, समझी और हमने भी ये चीज़ एक्चुअली में समझ ली थी कि आखिरकार Fukra Insaan के दिल में चल क्या रहा है Pooja Bhatt के लिए, Makers के लिए। Pooja Bhatt से वो एक्चुअली में शांत क्यों हो गए हैं, वो अभी जवाब क्यों नहीं दे रहे हैं। वो ही उन्होंने बोला कि Pooja Bhatt के साथ अगर पंगा लिया जाए तो मतलब कि आप Makers के साथ पंगा ले रहे हैं। तो इसीलिए मैं सोच समझ के वहाँ पर चल रहा था कि नहीं भाई इससे पंगा नहीं लेना है तो बेटर है, क्योंकि उसको बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया जा रहा था। Makers की काफ़ी ज़्यादा पोल खोली और Fukra Insaan ने बोला कि उनके चैनल पे उनका एक गाना भी आने वाला है, नेक्स्ट वर्जन आने वाला है। Then फिर जो है उन्होंने बोला कि मैं वैसे किसी और के साथ तो गाना करता हूँ नहीं, पर अब जो है मैंने एक गाना साइन किया है और मेरे ऑपोजिट जो है आपकी मेरी फेवरेट है। तो कौन होगा फेवरेट? वैसे तो जो है Jiya को बोला था कि एम your fan, मैं तुम्हारा फ़ैन हूँ लाइव में जाके, तो वो फेवरेट है या मनीषा फेवरेट है, क्या हो सकता है जब गाना आएगा, जब अनाउंसमेंट होगी या उससे पहले अपडेट आएगी तो मैं आप लोगों को बताऊंगी। तो ये भी बात बोला कि बिग बॉस में जितने भी लोग हैं सबसे ज़्यादा बात जो है उनकी Manisha Rani और Jiya शंकर से होती है। और Jiya शंकर बहुत अच्छी लड़की है, उसको घर के अंदर ऐसी सिचुएशन में डाला गया जिसकी वजह से वो गलत डिसीजन ले पाई या गलत दिखने के लिए मिला वो और बाहर गलत दिखी। सिचुएशन तो यार बहुत सारी थी, सिचुएशंस इनके ऊपर भी डाली गई, Manisha Rani के ऊपर भी डाली गई। मनीषा को बहुत ज़्यादा ये बोला गया कि आप ये करना, आप बदल गई हैं, आप बदल गई हैं, आप बदल गई हैं, पर मनीषा जैसी थी वैसी ही रही। आपके ऊपर सिचुएशंस डाली जाएंगी घर में, यही है बिग बॉस। आप कैसे हैं उन सिचुएशन से निकल के आप पॉजिटिव कैसे निकलते हैं, यही तो गेम है। अब वो चीज़ें नहीं कर पाई है तो वो उसके पर्सनालिटी है Jiya शंकर की, जैसी वो दिखाई दी वैसी तो हमने बाहर देखा ना। अभी फिर भी बोले कि नहीं इसने, इसने जो है किसी को गाली तो दे दी है, पर ये अच्छी लड़की है, ये अच्छा इंसान है, ऐसे कैसे होता, मुझे समझ नहीं आया ये, मतलब कि स्टेटमेंट मुझे समझ नहीं आया। आपका क्या कहना है बताइए ज़रूर। इसी के साथ मैं लेती हूँ इजाज़त, नमस्कार।